नमस्कार, आप देख रहे हैं kisan tak, मैं हूं आपके साथ आरती सिंह। टाइम हो चला है मंडी 360 का, जिसमें हम जानते हैं मध्य प्रदेश, राजस्थान और उत्तर प्रदेश में किसानों को गेहूं और सरसों की अधिकतम कीमत क्या मिल रही है। आपको बता दें, ये आंकड़े जो हम आपको दिखाते हैं ये हमने सरकारी वेबसाइट agmarknet.gov.in से लिए हैं। यहाँ पर आप गेहूं, सरसों की अधिकतम और न्यूनतम कीमत इन तीन राज्यों में चेक भी कर सकते हैं। मंडी 360 में सबसे पहले बात कर लेते हैं गेहूं की, और गेहूं की मध्य प्रदेश की मंडी में अधिकतम कीमत क्या मिल रही है। तो कल के मुकाबले लगभग हज़ार रुपये की गिरावट आई है गेहूं के दाम में मध्य प्रदेश की मंडी में। 25 जून को जो आंकड़ा है वो तैंतालीस सौ रुपये प्रति क्विंटल था, लेकिन जो 26 जून को घटकर तीन हज़ार दो सौ चौरासी रुपये प्रति क्विंटल पहुंच गया है मध्य प्रदेश की मंडी में। न्यूनतम कीमत की बात करें तो उसमें भी गिरावट है दो हज़ार के मुकाबले, यानी कल के मुकाबले ये उन्नीस सौ इक्यावन रुपये पे पहुँच गई है न्यूनतम कीमत। और 24 जून को जो न्यूनतम कीमत थी वो 2000 है। इसके अलावा अधिकतम कीमत 24 जून को तीन हज़ार नौ सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल थी। 25 जून को काफ़ी अच्छी बढ़त देखी गई थी और आज ये कीमत फिर घटकर तीन हज़ार दो सौ चौरासी रुपये प्रति क्विंटल पर आ गई है। अब बात कर लेते हैं राजस्थान की, तो राजस्थान में कल के मुकाबले थोड़ी बढ़त देखने को मिल रही है। 26 जून का आंकड़ा बताता है कि दो हज़ार सात सौ इकतीस रुपये प्रति क्विंटल मिल रही है किसानों को राजस्थान की मंडी में अधिकतम कीमत गेहूं की। वहीं 25 जून का आंकड़ा बताता है दो हज़ार छह सौ अस्सी रुपये प्रति क्विंटल रही। 24 जून को काफ़ी अच्छी बढ़त थी और तीन हज़ार दो सौ रुपये प्रति क्विंटल तक किसानों को गेहूं के अधिकतम दाम मिले। न्यूनतम कीमत की बात करें तो वो लगभग इक्कीस सौ रुपये प्रति क्विंटल पर बना हुआ है। तीनों दिन का आंकड़ा बताता है कि दो हज़ार एक सौ पचास रुपये क्विंटल, इक्कीस सौ रुपये प्रति क्विंटल और दो हज़ार एक सौ साठ रुपये प्रति क्विंटल रही न्यूनतम कीमत राजस्थान की मंडियों में। अब बात कर लेते हैं UP की, तो UP के जो आंकड़े आ रहे हैं वो लगातार पिछले कई दिन से एक समान बने हुए हैं। अधिकतम कीमत जो है वो पच्चीस सौ, पच्चीस सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल के आसपास रह रही है, यानी किसान जो मंडियों में जा रहे हैं उनको अधिकतम कीमत पच्चीस सौ, पच्चीस सौ पचास से ज़्यादा नहीं मिल रही। न्यूनतम कीमत की बात करें तो वो एमएसपी पर बनी हुई है, यानी उनको कम से कम अगर अधिकतम कीमत में बहुत ज़्यादा उछाल नहीं मिल रहा तो न्यूनतम कीमत भी उनको कम नहीं मिल रही और UP के किसानों को एमएसपी तो कम से कम मिल ही रही है गेहूं की मंडियों में। इसके अलावा अधिकतम कीमत लगातार पच्चीस सौ बनी हुई है, इसलिए पिछले तीन दिन का आंकड़ा दिखा रहा है कि पच्चीस सौ पचास अधिकतम ये दाम रहा उत्तर प्रदेश की मंडियों में गेहूं का। अब बात कर लेते हैं सरसों की, तो गेहूं की कीमत में जहां मध्य प्रदेश की मंडियों में काफ़ी अच्छा उछाल देखने को मिलता है और सबसे अच्छी कीमत मध्य प्रदेश की मंडी में मिलती है, लेकिन सरसों के मामले में ऐसा नहीं है और पिछले कई दिनों से सरसों की कीमत में लगातार कमी देखने को मिल रही है। एमएसपी के आसपास ही अधिकतम कीमत बनी हुई है। छब्बीस जून के आंकड़े की बात करें तो पाँच हज़ार सात सौ सत्तर रुपये प्रति क्विंटल रही। पच्चीस जून का आंकड़ा भी लगभग सेम है, पाँच हज़ार सात सौ पचहत्तर रुपये, पाँच रुपये का अंतर है सिर्फ। चौबीस जून को पाँच हज़ार छः सौ अस्सी रुपये प्रति क्विंटल अधिकतम कीमत रही। आप एमएसपी देखेंगे तो पाँच हज़ार छः सौ पचास रुपये है, तो उसके मुकाबले सिर्फ सौ, डेढ़ सौ, दो सौ रुपये की बढ़ोतरी है अधिकतम कीमत में, जो बहुत ज़्यादा नहीं है।
इसके अलावा जो न्यूनतम कीमत की बात करें तो न्यूनतम कीमत काफ़ी कम मिल रही है और किसानों को पाँच हज़ार से कम में भी मध्य प्रदेश की मंडियों में अपनी सरसों बेचनी पड़ रही है। 26 जून को चौवालीस सौ रुपये प्रति क्विंटल रही। इसके अलावा 25 जून को चार हज़ार छः सौ दो रुपये प्रति क्विंटल और 24 जून को अड़तालीस सौ रुपये प्रति क्विंटल न्यूनतम कीमत रही मंडियों में मध्य प्रदेश की। राजस्थान में मध्य प्रदेश के मुकाबले सरसों की थोड़ी अच्छी कीमत मिल रही है, लगभग 300 से 400 रुपये किलो की बढ़त देखी जा रही है। आज थोड़ी 200 रुपये के आसपास बढ़त ज़्यादा है। 26 जून का आंकड़ा दिखाता है अधिकतम कीमत पाँच हज़ार नौ सौ इकसठ रुपये प्रति क्विंटल रही, यानी लगभग 6000 को पहुंचने वाली है अधिकतम कीमत। और 25 जून को पाँच हज़ार सात सौ छप्पन रुपये प्रति क्विंटल रही, 24 जून को पाँच हज़ार सात सौ निन्यानवे रुपये प्रति क्विंटल। कीमत लगभग 6000 से कम बनी हुई है, लेकिन हाँ एमएसपी के मुकाबले और मध्य प्रदेश की मंडियों के मुकाबले यहाँ कीमत थोड़ी ज़्यादा है। इसके अलावा न्यूनतम कीमत की बात करें तो न्यूनतम कीमत में कोई ज़्यादा अंतर नहीं है और लगभग पाँच हज़ार से काफ़ी कम कीमत पर भी किसान सरसों अपनी बेच रहे हैं राजस्थान की मंडियों में। 26 जून को 4500, 25 जून को 4800 और 24 जून को 4550 रुपये न्यूनतम कीमत रही राजस्थान की मंडियों में। अब बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश की, तो गेहूं की कीमत वहां लगभग स्टैटिक बनी हुई है, उसमें ज़्यादा उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिल रहा। लेकिन सरसों की कीमत उत्तर प्रदेश में मध्य प्रदेश और राजस्थान के मुकाबले थोड़ी अच्छी मिल रही है किसानों को। 26 जून अधिकतम कीमत इकसठ सौ रुपये प्रति क्विंटल पहुंच गई, 25 जून को छः हज़ार तीन सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल थी और 24 जून को इकसठ सौ रुपये प्रति क्विंटल रही है, जो एमएसपी से लगभग कहीं हज़ार के आसपास ज़्यादा है, कहीं 800 के आसपास ज़्यादा है। इसके अलावा जो न्यूनतम कीमत है वो भी पिछले दो राज्यों के जो आंकड़े हमने देखे उसमें सब में पाँच हज़ार से कम थी, लेकिन यूपी में न्यूनतम कीमत भी पाँच हज़ार के ऊपर बनी हुई है। 26 जून को पाँच हज़ार पचास रुपये प्रति क्विंटल, 25 जून को बावन सौ रुपये प्रति क्विंटल और 24 जून को इक्यावन सौ रुपये प्रति क्विंटल रही न्यूनतम कीमत उत्तर प्रदेश की मंडियों में सरसों की। मंडी 360 में आज बस इतना ही। खेती किसानी, मंडी और मौसम से जुड़ी खबरों के लिए आप बने रहिए kisan tak के साथ।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें। अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी दबा दें।